हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RK VERMA ELECTRICAL पर। तो फाइनली दोस्तों UPPCL Tg2 891 वैकेंसी के लिए जो जॉइनिंग लेटर हैं, जैसा कि पहले ही जानकारी मिल चुकी थी कि 23 फरवरी को ये आपके जॉइन लेटर एक रोज़गार मेला इवेंट में आपको डिस्ट्रीब्यूट किए जाएँगे और उसके पश्चात जो आपका मंडल है वहाँ पर आपको जॉइन लेटर दिए जाएँगे। तो काफ़ी भाइयों को ये मतलब बिलीव नहीं हो रहा था कि क्या हकीकत में जॉइन लेटर मिल पाएँगे इतनी जल्दी। तो फाइनली दोस्तों उसी के रिगार्डिंग 21 फरवरी 2024 यानी आज ही के दिन डिपार्टमेंट की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया है जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं और उन्हीं के लिए डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिस जारी हुआ है उनकी मेल पर। तो दोस्तों मैं मानता हूँ जिन भाइयों का सिलेक्शन नहीं हुआ है उनको काफ़ी दुख होता है ये सब जानने से, क्योंकि काश उनका भी हुआ होता तो ये सारी चीज़ें वो भी कर रहे होते, साथ साथ चॉइस फीलिंग वगैरह ये सब वो सब लोग कर रहे होते। तो दोस्तों बिल्कुल हम सच्चाई से मुंह नहीं मोड़ सकते, क्योंकि सच्चाई जो हकीकत है वो हमको एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं चयनित तकनीशियन आपको हर सूचित किया जाता है करना है कि आप विद्युत सेवा आयोग Uttar Pradesh power corporation limited Lucknow के विज्ञापन संख्या टेन बी एस ए दो हज़ार बाईस तकनीशियन विद्युत के अंतर्गत तकनीशियन विद्युत के पद पर चयनित हुए हैं। आपको सूचित किया जाता है कि आपका चयन पत्र वितरण कार्यक्रम में अपने परीक्षा प्रवेश पत्र व आधार कार्ड या वैध आपको एक आईडी ले जानी पड़ेगी, साथ मेरठ मंडल। यानी दोस्तों जिन जिन भाइयों का जो मंडल है उसके लिए अलग-अलग मंडल वाइज ये आपके आपको वहाँ पर पहुँचना होगा, आपके मेल पे आपको प्राप्त होगा होगा कि आपको कहाँ पहुँचना है। और दोस्तों 23 फरवरी 2024 को सुबह 9 बजे आपको उपस्थित होना आप सुनिश्चित करें। और बाकी जो कार्यक्रम हैं संबंधित जानकारी के लिए मंडल मुख्यालय स्थित क्षेत्र के मुख्य अभियंता जो हैं उनसे आप संपर्क कर सकते हैं। और उत्तम कुमार सक्सेना जी हैं मुख्य अभियंता hydel Uttar Pradesh power corporation limited. तो उनकी तरफ से एक नोटिस जारी किया गया है सभी भाइयों के लिए जो सेलेक्टेड हो गए हैं आठ सौ इक्यानवे वैकेंसी में। तो फाइनली दोस्तों एक बार फिर मेरी तरफ से उनको बहुत बहुत शुभकामनाएँ, क्योंकि आप बहुत भाग्यशाली हो दोस्तों और आप अच्छे से ज्वाइन करें। और बाकी जिन भाइयों का नहीं हुआ है वो दोस्तों मैं मानता हूँ उनको दुख है इस बात का कि इतनी सारी मेहनत की और उनका नहीं हुआ। तो दोस्तों बिल्कुल परेशान ना हो, फिर से आप तैयारी करें, वैकेंसी की प्रोसेस में चल रही है, जल्दी ही वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी और अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें और अब की बार आपको सिलेक्शन आपका ज़रूर हो जाएगा। हो सकता हो अब की बार आपकी किस्मत ने साथ नहीं दिया हो, हो सकता है अब की बार आपकी किस्मत साथ दे। तो दोस्तों इन्हीं बातों को लेकर आप अपनी तैयारी करते रहें। बाकी जो भाई नहीं हुए हैं सेलेक्ट सेलेक्टेड और दोस्तों किस्मत की मैं बात करता हूँ तो सबसे ज़्यादा किस्मत जो ख़राब रही है दोस्तों, जो बेस शिफ्ट है सत्रह फर्स्ट, उसके जो बच्चे हैं सबसे ज़्यादा किस्मत उनकी ख़राब रही है, क्योंकि आपने देखा है कि ओबीसी की जो मेरिट है वो लगभग आपको एक सौ छप्पन के आसपास गई है और बेस शिफ्ट में जो लगभग ओबीसी का बच्चा 155 नंबर लेकर आया था उसका भी फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ है। और जनरल की बात करता हूँ तो लगभग एक सौ तिरसठ मेरिट आप आपकी गई है तो लगभग एक सौ बासठ पॉइंट पाँच नंबर भी आपका जो लेकर आया था उसका भी सिलेक्शन नहीं नहीं हुआ। और दोस्तों मैं मानता हूँ कि एक सौ बासठ और एक सौ आपका जो चौवन पचपन एक नंबर लेकर आने, ये कोई मजाक खेल नहीं है, बहुत बड़ी बात है दोस्तों बेस शिफ्ट में इतना नंबर लेके आना, क्योंकि जो नंबर लाता है दोस्तों उसी को पता होता है कि उसने उसके पीछे कितनी मेहनत की है और किस प्रकार से नंबर आते हैं। एग्जाम हॉल में जब बैठते हैं तो एक बहुत बड़ा प्रेशर रहता है दोस्तों। और आधा कंपटीशन की बात करें तो आधा कंपटीशन जो आपका पचास नंबर का कंप्यूटर होता है, आधा कंपटीशन तो वहीं ख़त्म हो जाता है दोस्तों, क्योंकि कहीं ना कहीं उसका भी डर लगा रहता है कि कहीं ऐसा ना हो कि कंप्यूटर में फ़ेल हो जाएं। और उन सब चीज़ों को, प्रेशर को हैंडल करते हुए जब दोस्तों जब आप नंबर लेके आते हैं बेस शिफ्ट में एक सौ पचपन नंबर और आपका तब भी सिलेक्शन ना हो, और एक सौ एक सौ बासठ नंबर लेके आए जनरल में तब भी सिलेक्शन ना हो, तो दोस्तों मैं मानता हूँ कि बहुत ही बड़े दुख की बात है और बड़ा बहुत ही दुर्भाग्य रहा उन भाइयों का जो बेस शिफ्ट में थे और इतने नंबर लेकर आए और उनका सिलेक्शन नहीं हुआ दोस्तों। कोई बात नहीं दोस्तों, किस्मत ने आपकी साथ नहीं दिया उस टाइम, आगे तैयारी करो, बाकी डिपार्टमेंट में आप कोशिश करते रहो, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। तो thank you for watching this video.